हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ क्रिश और आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आ गया हूँ। तो आज हम देखेंगे ये जो एलईडी बल्ब होता है नाइन वाट का डीओबी वाला एलईडी बल्ब। इस बल्ब बहुत हल्का फुल्का होता है ये बहुत सस्ते में आता है। तो इस बल्ब का जो रॉ मटेरियल्स है उसका प्राइस कितना है एंड इसको जो बनाया जाता है उसका प्रोसेस क्या है, कैसे बनाया जाता है, तो ये आज हम देखेंगे। आपके चाहे ये, ये इस बनाने के लिए दो मशीन का इस्तेमाल होता है। एक होता है जो पंचिंग जो निशान देख रहा है, इस पंचिंग मशीन का निशान है, पंचिंग मशीन से पंच करना पड़ता है इस कैप को, वो वाला एक मशीन चाहिए। और एक होता है कि टिक्की फिटिंग मशीन। तो अगर आपके पास टिक्की फिटिंग मशीन नहीं है तो फिर भी आप ये बल्ब बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका जो पंचिंग मशीन होता है इस पंच करने के लिए उसका प्राइस आता है सिर्फ छः सौ पचास रुपया में। तो वो लेकर आप ये बिजनेस कर सकते हो। एंड टिक्की फिटिंग मशीन इसका कोई ज़रूरत नहीं, ये नॉर्मल डी टाइप है, तो यहाँ पे प्लास्टिक बॉडी होता है, तो आप विदाउट टिक्की फिटिंग मशीन आप ये बना सकते हो। तो मैं वही चीज़ आपको दिखाऊंगा कि विदाउट टिक्की फिटिंग मशीन आप ऐसे कैसे बना सकते हो। उसके बाद हम इसका जो प्राइस है, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। चलो पहले देख लेते हैं इसका लाइट। ये होता है इसका लाइट, बहुत लाइट है, ठीक है। तो इसका लाइट बहुत होता है। तो देखते हैं इसको हमने कैसे बनाते हैं, अभी हम आपको दिखाते हैं। तो इसका जो रॉ मटेरियल्स होता है, ठीक है, वो रॉ मटेरियल्स कुछ ऐसा होता है। आपको पहले मिलेगा ये हाउसिंग, ये पीपी हाउसिंग है। इस हाउसिंग के साथ आपको मिलेगा एक टिक्की, इससे हम टिक्की कहते हैं, टिक्की मिलेगा। और मिलेगा एक डिफ्यूज़र। एंड के साथ एक बॉक्स आपको मिलेगा, आपको बॉक्स मिलेगा, पैकिंग का बॉक्स, और एक डीओबी आपको मिलेगा। ये डीओबी के बारे में हमने बहुत सारा वीडियो बनाया है कि कौन सा वाला डीओबी अच्छा है, कौन सा वाला सही नहीं है, कौन सा वाला लो क्वालिटी का है। तो ये अच्छा क्वालिटी का डीओबी है। अगर आपको डीओबी के बारे में थोड़ा जानना है तो मेरा एक वीडियो है पहले से चैनल पे, उस वीडियो का आप देख लेना। तो एक वीडियो ये मिलता है आपका डीओबी और एक कैप, वायर कैप। इस वायर का कैप का जो प्राइस है थोड़ा ज़्यादा है। अगर आप नॉर्मल कैप लोगे, बी ट्वेंटी वाला कैप, बी ट्वेंटी टू, तो वहाँ पे सोल्डरिंग जो ये वायर मिलता है, ये वायर नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा वायर लगा के सोल्डरिंग करके आपको कम करना पड़ेगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप डीओबी बनाते हो तो ये वाला कैप ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसका टाइम बहुत बच जाता है, हेडेक नहीं रहता। तो देखिए नॉर्मली आपको मिलता है क्या, हाउसिंग, आपको मिलता है ये डीओबी और ये कैप। बहुत सारे लोग का खुद का ब्रांड है तो उन लोगों के पास बॉक्स होता है। तो यहाँ पे दो टाइप रॉ मटेरियल्स मिलता है। एक होता है विदाउट बॉक्स, यानी जिनके पास बॉक्स ऑलरेडी है, उसका खुद का ब्रांड है, वो बॉक्स नहीं लेता और सिर्फ रॉ मटेरियल्स लेता है। और जिनके पास नहीं होता है आ, कोई ब्रांड, तो वो लोग बॉक्स के साथ लेता है। तो दोनों का प्राइस अलग होता है, ठीक है। तो आज हम देखेंगे लास्ट में प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम देख लेते हैं कि इस बल्ब को हम कैसे बनाया जाता है, बनाएंगे घर में, ठीक है। तो क्या करेंगे, पहले टिक्की मशीन फ़िलहाल मेरे पास नहीं है, समझ लीजिए, ठीक है, कि मेरे पास नहीं है। तो कैसे कर लेंगे, ये लेगा, यहाँ पे देगा और इसको थोड़ा दबा देंगे हम, ये बिट गया, ठीक है। अब ये निकलेगा नहीं, जितना भी दबा दो ये निकलेगा नहीं कि ये बिट बैठ गया, ठीक है। अब यहाँ पे आप चाहे तो इसको यहाँ पे ऐसे डाल के स्क्रू लगा दीजिए, ठीक है। अगर आप थोड़ा अच्छा बनाना चाहते हो कि नहीं भैया स्क्रू देंगे सिर्फ, इसके साथ हीट सिंक कंपोनेंट नहीं है, तो आप चाहे तो यहाँ पे थोड़ा हीट सिंक लगा के स्क्रू डाल दीजिए, तो इसका क्वालिटी अच्छा होगा। आ, जिनके पास बहुत क्वांटिटी में होता है, एक दिन में हज़ार पीस दो हज़ार पीस बनाते हैं, वो लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल भी करना चाहिए। ये सिलिकॉन पेस्ट है, इसे यूज़ करते हैं वो लोग, हम भी यूज़ करते हैं, इससे टाइम बच जाता है एंड क्वालिटी भी अच्छा होता है। तो थोड़ा मैं सिलिकॉन पेस्ट यहाँ पे लगा लिया, इसको यहाँ पे स्प्रेड कर देंगे, ठीक। अभी हम इसको यहाँ पे दबा देंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो ये थोड़ी देर रखने में एक मिनट के अंदर ये सख्त हो जाएगा। तो क्या करेंगे हम अभी, जो कैप है वायर वाला कैप यहाँ पे डाल देंगे, हो गया। अभी हम इसको थोड़ा वायर को काट लेंगे। वायर को काट लिया हमने। आपके पास अगर डाई है तो वहाँ पे इसको बिठा दीजिए, अगर नहीं है तो छोटा वाला जो ग्लास होता है ना, स्टील का ग्लास होता है, वो इस्तेमाल कर सकते हो। छोटा वाला जो ट्यूबवेल का पाइप होता है, लोहे का पाइप, वो थोड़ा काट लीजिए, वो भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो आप, ठीक है। तो ये ले लिया। अभी हम इसको सोल्डरिंग करेंगे। तो आपके पास सोल्डरिंग आयरन होना चाहिए और सोल्डरिंग वायर। तो हम इसको यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेते हैं पहले।
लगता है इलेक्ट्रिसिटी ऑफ हो गया। थोड़ा यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेते हैं। सोल्डरिंग कर लिया। ये बहुत कम टाइम में हो जाता है, टाइम नहीं लगता। तो हो गया। और आपके पास पंचिंग मशीन है, देखिए अगर आप क्वांटिटी में बनाएंगे तो आपके पास पंचिंग मशीन होना चाहिए, और नहीं तो आप यहाँ पे फेविक्विक डाल के अगर घर पे है तो एक आप फेविक्विक डाल के इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं बोलूँगा अगर आपके पास पंचिंग मशीन है अगर तो पंचिंग कर लीजिए, और जिनके पास नहीं है तो क्या करेंगे, यहाँ पे फेविक्विक डाल के वो क्वांटिटी में एक दो हो ठीक है, ज़्यादा क्वांटिटी में है तो आपको पंचिंग मशीन देना पड़ेगा। और घर के लिए आप punching machine without punching machine कर सकते हो। तो यहाँ पे टिक्की मशीन आपको नहीं चाहिए। हो गया। अभी हम यहाँ पे डिफ्यूज़र लगा देंगे एंड हमारा जो पंचिंग मशीन है उसके उससे पंचिंग कर देते हैं, ठीक है। तो पंच करके ऐसा हो गया यहाँ पे। तो आइए इसको टेस्ट करते हैं थोड़ा। हम्म, जल रहा है, ठीक है। तो वो ये हो गया बल्ब। तो हमने बहुत जल्दी इसको बना लिया। तो आइए देखते हैं कि इसका जो प्राइस होता है, ठीक है, वो कितना होता है। रॉ मटेरियल्स का प्राइस आपको कितने में मिल जाता है, यह भी हम देखते हैं। देखिए बॉडी, बॉडी का मतलब होता है बॉडी, इसका अंदर जो हमने टिक्की लगाया, टिक्की डिफ्यूज़र, ये बॉडी आपको मिल जाता है। इसका प्राइस सेम रहता है, ठीक है। जो प्राइस चेंज, इसका प्राइस एंड इसका जो कैप है इसका प्राइस सेम रहता है, लेकिन जो प्राइस चेंज होता है वो है ए डी का। इसका बहुत सारा वैरायटी है, तो इसलिए इसका प्राइस थोड़ा इधर उधर होता है, इसके लिए इधर उधर होता है उसका कॉस्टिंग। तो मैं यहाँ पे जो मिलेगा आपका सबसे कम प्राइस में, ये वाला अगर आप लो, ये वाला डी तो आपको बारह रुपये में मिल जाएगा विथ बॉक्स। अगर आप विदाउट बॉक्स लेंगे तो एक रुपया कम हो जाता है, ठीक है। तो ये होता है नॉन गारंटी का जो बॉक्स होता है एक रुपया होता है, एक रुपया कम हो जाएगा। अगर आपके पास खुद का बॉक्स है तो ये आपको मिल जाएगा ग्यारह रुपये में फुल सेट। एंड इसका जो सबसे कम प्राइस में आता है, जो यहाँ पे बीस एलईडी वाला होता है, उसका प्राइस पहले था आठ रुपया सत्तर पैसा, अभी वो प्राइस लगभग नौ रुपया हो गया। तो अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी लो, पे लोगे तो उस प्राइस में हो जाएगा, सत्तर अस्सी में हो जाएगा।
तो ये है इसका कॉस्टिंग। एंड ये जो बिकता है बाज़ार में, अगर ये वाला लो डीओबी तो आराम से अगर आप खुचरा बेचते हो मार्केट में तो पच्चीस से लेकर तीस रुपये तक बेचता है लोग, ठीक है। पाइकारी में दोगे, होलसेल में दोगे तो होलसेल प्राइस थोड़ा आ, कम पैसे में होता है। मान लीजिए आपका चौदह के पंद्रह रुपये में होलसेल होता है। आप किसी रिटेल को दोगे तो वहाँ पे अट्ठारह से लेकर बीस तक आप दे सकते हो, और वो लोग जो बेचेगा वो पच्चीस से लेकर तीस रुपये तक इसको बेचेगा। तो ये हो गया इसका कॉस्टिंग। तो आपने देख लिया कि डीओबी आप कैसे बना सकते हो विदाउट टिक्की मशीन। टिक्की मशीन थोड़ा कॉस्टली होता है, तो आप विदाउट टिक्की मशीन ये बना सकते हो। बना लिया, आप इसे बेच सकते हो। तो इसका बहुत प्रॉफिट है, ये बहुत प्रॉफिटेबल है। तो आप चाहे तो इसे अभी स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपके पास बिजनेस है तो आपको मालूम है कि इस बिजनेस में बिजनेस में कितना प्रॉफिट होता है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, ठीक है, एंड दोस्तों के साथ थोड़ा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ई एलईडी बारे में जितना भी इंफॉर्मेशन है वो हम आपको देते रहेंगे। तो इस चैनल को आपने जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज के लिए इतना ही, टाटा।